Hey guys and welcome back to my YouTube channel. My name is Ishansh Awasthi और यार होप करता हूँ सारे ही अच्छे होंगे। तो गाइज इस वीडियो में हम लोग CHANGING CULTURAL TRADITION के चैप्टर का पार्ट बी करने वाले हैं। सो, जिन्होंने अभी पार्ट ए नहीं देखा है, पहले आप पार्ट ए देखकर आइए, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, और फिर आप इस वीडियो पर आइए। तो गाइज इस वीडियो में हम ये सारे टॉपिक्स कवर करने वाले हैं और सबसे पहले हम इस वीडियो के टॉपिक में देखेंगे आर्टिस्ट एंड रियलिज्म। तो अब हमने इस चैप्टर में यूरोप की बात करी है, 14 से 19 सेंचुरी तक के यूरोप की, तो उसमें कितने चेंजेस हुए थे हमने लास्ट वीडियो में देखा। ह्यूमनिज्म का कॉन्सेप्ट आ गया था, मतलब पहले सिर्फ वहाँ पर रिलीजियस स्टडीज़ होती थी यूरोप में, बट जैसे जैसे डेवलपमेंट और एडवांसमेंट होता गया वहाँ पर किस चीज़ की बढ़त होती गई, एजुकेशन की। और एजुकेशन ऐसा नहीं कि कोई पर्टिकुलर फील्ड में, हर फील्ड में, मीन्स जो बेसिक एजुकेशन होती है उसके बाद आप किसी भी फील्ड में जा सकते हैं, आप आर्टिस्ट बन सकते हैं, आप म्यूजिशियन बन सकते हैं, whatsoever your interest might be, आप वो बन सकते हैं यूरोप में आफ्टर फोर्टीन सेंचुरी। तो चलिए हमारा टॉपिक देखते हैं, artist and realism. So humanism was not only propagated through education but also by art, architecture and books. तो ह्यूमनिज्म का जो कॉन्सेप्ट हमने पढ़ा था उसका मतलब सिर्फ ये नहीं था कि सिर्फ एजुकेशन तक ही सीमित रहे, लिमिटेड रहे, नहीं, वो आर्टिस्ट लोग भी ह्यूमनिस्ट पीपल कहलाएंगे। आर्किटेक्चरल जो पीपल होते हैं, जो बिल्डिंग्स वगैरह बनाते हैं, उन्हें भी ह्यूमनिस्ट पीपल कहा जाएगा। बुक राइटर्स वालों को भी ह्यूमनिस्ट पीपल कहा जाएगा। और Indian sculptures were influence, Italian sculptures were influenced with perfectly proportioned male and female figures. Donatello, Donatello initiated the new ground with his lifelike statues. तो यहाँ पर नई नई चीज़ें हमें देखने को मिल रही थी यूरोप में, जैसे कि इटालियन स्कल्पचर्स। इस इटालियन स्कल्पचर्स जो थे, यानी कि जो जो मूर्तियाँ थी इटली की, वो किससे इन्फ्लुएंस हुई थी? वो इन्फ्लुएंस हुई थी मेल और फीमेल फिगर्स से। तो इटालियन के आप जो भी अगर आप स्कल्पचर्स देखेंगे तो उसमें ज़्यादातर मेल और फीमेल फिगर्स ही आपको मिलेंगे। और उसको इनिशिएटेड किसने किया था? डॉनटीलो ने किया था। Donatello initiated this new ground with his life like statues. और वो स्टैचूज बिल्कुल ऐसे स्कल्पचर्स ऐसे बने थे जैसे कि वो सच में कोई इंसान ही खड़ा हो या मेल या वो फीमेल खड़ी हो। तो इस तरह के वो लोग स्टैचूज बनाया करते थे। कौन? जो आर्टिस्ट पीपल होते थे, स्कल्पचर्स होते थे। इसके बाद the artist were helped by scientist by making accurate human figures. तो जो आर्टिस्ट होते थे उनको कई बार साइंटिस्ट भी हेल्प करते थे एक्यूरेट ह्यूमन फिगर बनाने में। अब कोई इंसान है, ये हम लोग तो क्या है, पांच तत्व की मूर्ति है, हमें भगवान ने बनाया है, तो जो हम बनाएंगे वो उतने परफेक्शन के साथ तो बना नहीं पाएंगे जैसे कि भगवान ने बनाया है। उसमें कई सारे क्रॉस एंड कॉन्स होंगे, तो उसमें बहुत सारे लोगों की हेल्प भी लेनी पड़ती थी। तो वैसे ही स्कल्पचर्स बनाने में साइंटिस्ट की भी हेल्प ली जाती थी। और the artist went to laboratories for medical schools for studying bone structure. और जो आर्टिस्ट होते थे वो स्कूल भी जाते थे, मेडिकल स्कूल जाते थे कि वो बोन का स्ट्रक्चर देख पाएँ, कैसे बोन्स होती हैं, कितनी बोन्स होती हैं, वो कैसे वर्क करती हैं, कहाँ कहाँ पे सिचुएटेड होती हैं। जब ये सारी चीज़ें एक आर्टिस्ट को पता होंगी तभी एक मूर्ति जाकर तैयार कर पाएगा वो। After that, the use of anatomy, geometry and physics together with the logic of what is beautiful created a quality called realism introduced in Italian art which continued up to 19th century. Means जो चीज़ असलियत में अच्छी है हमारे लिए और जो हमारी कंट्री को डेवलप कर सकती है वो चीज़ें इंट्रोड्यूस करना एक सिटीजन की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। तो जैसे जैसे ये रिस्पॉन्सिबिलिटी फुलफिल्ड होती जा रही थी उस कॉन्सेप्ट को बोला जा रहा था रियलिज्म। फिर से देखते हैं, the use of anatomy, geometry and physics together with logic of what is beautiful created a quality called the realism introduced in Italian art which continued up to 19th century. ये सब डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट्स की मदद से ही पॉसिबल हो पाया था। After that, a professor of medicine Andres Vesalius at University of Padua first dissected the human body, which was the beginning of modern psychology. Modern psychology में क्या था कि ह्यूमन बॉडी में कितने बोन्स हैं, कै-, कैसे कैसे मसल वर्क करती हैं, कितनी आर्टरीज हैं, कितनी वेन्स हैं, ये सब का डिसेक्शन होगा हमारी बॉडी का तभी तो पता चलेगा। तो उसको डिसेक्शन करने वाले पहले कौन थे? हमारे एंड्रेस वेसालिस थे, ये यूनिवर्सिटी ऑफ पाडुआ के प्रोफेसर थे। सो, यहाँ पर यूनिवर्सिटी ऑफ पाडुआ हमने पार्ट ए में पढ़ा था, ये एक इटली की बहुत ही मॉडर्न यूनिवर्सिटी थी। सो गाइज आई होप आपको आर्टिस्ट एंड रियलिज्म का कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा, कैसे ये वर्क करता था, कैसे आर्टिस्ट लोग अपने आप को इन्फ्लुएंस कर रहे थे और इन्हांस कर रहे थे। आफ्टर that हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है आर्किटेक्चर। देखते हैं आर्किटेक्चर कैसा था रोम में। So by 15th century, Rome made its mark in spectacular way since popes were politically stronger by fourteen, uh, seventeen. Always weakness caused by election. After the weakness caused by election of two rival popes in 1378, they actively encouraged the study of Rome's history. तो रोम की हिस्ट्री में एक वीकनेस तब आई जब पोप्स का कंट्रोल लूज होने लगा। पहले हमने देखा था कि रोमन एम्पायर में क्या था कि सबसे ज़्यादा पोप को वैल्यूएबल एसेट माना जाता था, सबसे ज़्यादा उन्हीं को, अ, लिवरेज मिलती थी कंट्री में। सबसे फर्स्ट एस्टेट जो थे हमारे वो पोप ही आते थे।
तो उनके जब दो पोप्स के बीच में आपस में इलेक्शन हुए तो उस समय पर वीकनेस छा गई। क्यों? क्योंकि हमेशा रो पोप एक सिंगुलर मेजॉरिटी इंजॉय करते थे, बट यहाँ पर दो राइवल आ गए तो क्या होगा, वीकनेस आ जाएगी। और a new classical architecture was actually a revival of imperial Roman style. तो रोमन स्टाइल, रोमन पहले किस लिए जाना जाता था? अपने पोप के लिए, अपने रिलीजियस टेक्स्ट के लिए, रिलीजियस कल्चर के लिए। बट इसके बाद अब वो किस चीज़ के लिए जाने जाने लगा? आफ्टर फिफ्टीन सेंचुरी वो जाना जाने लगा अपने आर्किटेक्चर के लिए। और किसा ब्यूटीफुली डिजाइन आर्किटेक्चर बनाया गया था वो हम देखते हैं। So artist and sculptors begin to decorate buildings with painting, sculptures and reliefs. So जो आर्कियोलॉजिस्ट थे और जो स्कल्पचर्स बनाने वाले लोग थे उन्होंने क्या किया, सारी पेंट, सारी दीवारों में पेंटिंग करना स्टार्ट कर दिया, स्कल्पचर्स बनाना स्टार्ट कर दिया, नई नई डिजाइन्स बनाना स्टार्ट कर दिया। मतलब एक मॉडर्न टेक्नोलॉजी वो लोग ले आए, हम कह सकते हैं आर्कियोलॉजिकल फील्ड में। अब आज की डेट में भी हम लोग अपने घर में इटालियन मार्बल लगवाते हैं, वो वो लोग कब इन्वेंट किया था उन्होंने? फिफ्टीन सेंचुरी में। तो वो पूरे वर्ल्ड में कितना ज़्यादा फ्लोरिश हुआ ये आप देख सकते हैं प्रेजेंट डेट में भी। सो ये उनका एक इन्फ्लुएंस हम मान सकते हैं आर्किटेक्चर का पूरे ही वर्ल्ड में। After that Michelangelo Buonarroti, I am sorry if my pronunciation is wrong, आप स्पेलिंग देख सकते हैं। Is remembered for his immortal work in Rome as the painted ceiling of Sistine Chapel, the sculptures called the Pieta and design of dome by St. Peter Church. तो ये किस चीज़ के लिए इन्होंने ये किस चीज़ के लिए जाने जाते थे? इन्होंने पेटा बनाया था, एक बहुत ही फेमस स्कल्पचर है रोम का, वो इन्होंने डिज़ाइन किया था, इसलिए ये बहुत ज़्यादा फेमस थे। ये नाम आपको याद करना पड़ेगा। और गाइज ये नाम आपको इसलिए याद करना है क्योंकि उस वक्त अलग-अलग ग्रुप्स में डिवाइड नहीं कर दिया जाता था कि ये स्कल्पचर्स का ग्रुप है, इस ग्रुप का नाम दे दिया, पर्टिकुलर इंसान का नाम दिया जाता था और उसे आपको लर्न करना पड़ेगा। ज़्यादा नेम्स नहीं है, बस दो तीन नाम्स आपको याद रखने हैं। After that Filippo Brunelleschi started his career as sculptor but became famous for designing in Duomo of Florence. ये एक दूसरी फेमस आर्कियोलॉजिकल बिल्डिंग थी और इसको बनाने वाले हमारे ये थे, इनका भी नेम आपको याद रखना पड़ेगा, आप स्पेलिंग भी देख सकते हैं। सो गाइज इनका नाम आपको इसलिए याद रखना है क्योंकि मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि by this time artist were famous individually by their names instead of being a member of the group और गाइड। तो ये जो आर्टिस्ट थे वो स्पेसिफिकली अपने नाम के लिए जाने जाते थे, ना कि एक ग्रुप। अब जैसे कि आप देखें, कोई भी इंसान अगर कोई काम पहले करता है तो उसका नाम पूरा वर्ल्ड जानने लगता है। पहले इंसान जिन्होंने मार्स पे, जिन्होंने चाँद पे पहला कदम रखा था, सब लोग जानते हैं नील आर्मस्ट्रॉन्ग, बट दूसरा बहुत ही कम लोग जानते हैं, तीसरा चौथा फिर तो लोग नाम ही नहीं जानते। सो ऐसे ही इंडिया के पहले कौन थे? राकेश शर्मा जी थे। दूसरे कौन थे? फिर हम लोग नाम भूलते जाते हैं। तो वैसे ही ये यहाँ पे जब नए नए आर्कियोलॉजी स्टार्ट हुई थी तो इन लोग के नाम बहुत ज़्यादा प्रोनाउंस हो गए थे, तो आपको नाम याद करने पड़ेंगे। सो नाउ आई होप आपको आर्किटेक्चर का पार्ट समझ में आ गया होगा। अब देखते हैं हमारा नेक्स्ट टॉपिक जो कि है द फर्स्ट प्रिंटेड बुक्स। मतलब हमारे जो रोम है या फिर हमारी जो इटली है, वहाँ पर रीडिंग का या फिर प्रिंटिंग का कल्चर कैसे आया था। जब प्रिंटिंग स्टार्ट हुई थी वहाँ पे 1500 के अराउंड में, इससे पहले वहाँ पर जो भी राइटिंग होती थी वो लिखित में होती थी। मतलब वहाँ पे जितने भी राइटर्स थे वो लिखा करते थे और जो कॉपीज़ दी जाती थी वो सिर्फ पढ़ने के लिए दी जाती थी, आप अपने घर में नहीं ले जा सकते। जैसे कि आपकी बुक में, आपके स्कूल में जो भी बुक्स चलती हैं वो आप अपने घर ले जाते हो, उसे पढ़ सकते हो जब भी आपका मन करे, आपको जो बुक पसंद है आप शॉप से जाकर परचेज कर सकते हो। बट वहाँ पर क्या था कि जब हैंड रिटन होती थी तो बहुत ज़्यादा कॉपीज़ बनना पॉसिबल नहीं था, तो वो आप सिर्फ लाइब्रेरी में जाके पढ़ सकते थे और उसे वापस से आप उसको देना पड़ता था। But after the printing culture came ऐसा बिल्कुल भी नहीं रहा, और इसी की वजह से, प्रिंटिंग कल्चर की वजह से ही ह्यूमनिस्ट कल्चर आ पाया हमारे रोम में। तो चलिए देखते हैं। Earlier text existed in few hand written copies. पहले के जितने भी टेक्स्ट थे वो सिर्फ फ्यू हैंड रिटन कॉपीज में ही लिखे जाते थे। अब जैसे कि कोई चीज़ लिखी गई, फॉर एग्जांपल बाइबल लिखी गई कंट्री में, तो वो अगर दूसरी कंट्री में जानी है तो उसे कॉपी करके लिखना पड़ेगा और फिर दूसरी कंट्री में भेजना पड़ेगा वो, क्योंकि प्रिंटिंग का कल्चर तो था ही नहीं। After that in 1455 150 copies of Bible were printed in the workshop of Johannes Gutenberg 1400 to 1458, the German who made the first printing press. He was the first person to initiate this program of printing press. और ये कहाँ के थे? ये जर्मनी के थे। After that, by 1500 many classical text had been printed in Italy. अब जब वहाँ पर प्रिंटिंग मशीन आ गई तो 1500 से वहाँ पे बहुत सारी बुक्स, अ, प्रिंटिंग, प्रिंट होना स्टार्ट हो गई इटली में। इटली में ही क्यों हो गई? क्योंकि मैंने आपको स्टार्टिंग से बता रखा है पार्ट ए में भी कि सबसे ज़्यादा डेवलपमेंट, एडवांसमेंट वहाँ की किस सिटी में हुआ था? इटली में हुआ था। वहाँ पर ही यूनिवर्सिटीज़ थी, तो सबसे ज़्यादा ज़रूरत कहाँ होगी बुक्स की? इटली में होगी। After that, as printed books became available, it was possible to buy them. It promotes new ideas, quickly reach hundreds of reader. अब जैसे जैसे कि प्रिंटिंग कल्चर आने लगा कंट्री में, तो बहुत सारी बुक्स बनने लगी, बहुत सारे राइटर्स लिखने लगे और उसको प्रिंट करा कर बेचने लगे। तो लोगों के जो आइडियाज़ थे लोगों के दिमाग में और ज़्यादा, अ, शार्प होने लगे। अब जब तक इंसान पढ़ता नहीं है तब तक उसके दिमाग में आइडियाज़ नहीं आते रिगार्डिंग एनीथिंग।
आपसे बोला जाता है ना कि अगर आपको एजुकेट करना है अपने आप को तो आप बुक्स पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए जो कि नॉलेजेबल बुक्स हैं। तो ऐसा इसलिए होता है क्योंकि आप जब बुक्स पढ़ेंगे several ideas would be there in your mind, काफ़ी सारे आइडियाज़ आएंगे आपके दिमाग में। आप उस आइडियाज़ को चूज़ करके आप अपनी फील्ड डिसाइड कर सकते हो या किसी चीज़ पर आपको वर्क करना है वो भी जान सकते हो। तो इसलिए बुक्स बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं। तो after that the chief reason of humanist activity was the circulation of printed books. और जो ह्यूमनिस्ट कल्चर था उसका जो चीफ कारण बना वो प्रिंटिंग ही बनी। जब तक बुक्स प्रिंट नहीं थी कोई इंसान मास्टर कर नहीं सकता था। क्यों, कैसे करेगा मास्टर जब उस सब्जेक्ट की, उस फील्ड की कंप्लीट नॉलेज ही नहीं है। और जब नॉलेज आई तब हमारा जो ह्यूमनिस्ट कल्चर है वो इवॉल्व हुआ। अब आफ्टर that हमारा नेक्स्ट टॉपिक देखेंगे, the new concept of human beings. A new concept of human beings में हम लोग जानेंगे कि ह्यूमनिस्ट का क्या व्यूज था। मतलब जो नए इटली के पीपल थे या रोम के पीपल थे उनका एक ह्यूमन बीइंग के पर्सपेक्टिव से क्या मानना था। तो देखते हैं, one of the humanist culture was losing the control of religion over human life. मतलब ह्यूमनिस्ट का ये अप्रोच थी कि रिलीजन पीछे छूट सकता है, ह्यूमैनिटी नहीं। मतलब भले ही आप रिलीजन को फॉलो ना करें बट आप एक ह्यूमन एस्पेक्ट को फॉलो ज़रूर करें। कोई अगर प्यासा हो उसे पानी पिलाएं, कोई अगर भूखा हो तो उसे खाना खिलाएं, किसी इंसान को नीड हो तो उसकी हेल्प करें। ये एक ह्यूमनिस्ट व्यू था, ना कि सिर्फ रिलीजन को फॉलो करना। इसके बाद Italians remained religious though they were attracted by material wealth, power and glory. तो जो इटालियन पीपल्स थे वो रिलीजियस तो रहे बट सा-, बट साथ ही साथ वो किस पे अट्रैक्ट होने लगे, वो लोग माया पे अट्रैक्ट होने लगे। माया किसे बोलते हैं हम? वेल्थ, मनी, पावर, ये सब चीज़ें क्या है, माया में आ जाती हैं। मतलब कि, अ, ये मिराकुलस ऐसी चीज़ होती है माया कि हम उस पर अट्रैक्ट हो जाते हैं और हम अपनी लाइफ का अल्टीमेट गोल भूलकर हम उसी के पीछे भागने लग जाते हैं। तो लो-, ये ह्यूमनिस्ट पीपल की भी यही अप्रोच रही थी। After that a humanist from Venice Francesco Barbaro wrote pamphlet in defence of possession of wealth and called it virtue. तो ये जो थे ह्यूमनिस्ट, इन्होंने कहा कि वेल्थ एक डिफरेंट कॉन्सेप्ट है बट ह्यूमन लाइफ को का बेसिक मोटो वर्च्यू हासिल करना होना चाहिए, अपनी लाइफ का सिद्धांत हासिल करना होना चाहिए। ये एक ह्यूमनिस्ट अप्रोच थी। After that there were, there was a concern over good manners that how one should speak politely and dressed properly. Means ये एक ह्यूमनिस्ट व्यू था कि कैसे हम पोलाइटली बोले भी और ड्रेस प्रॉपरली भी रहें। ड्रेस प्रॉपरली से आपका मतलब है कि आप एक अच्छे वेल्दी इंसान हो और साथ ही साथ आप पोलाइटली बोलो, आप अच्छे से बोलो, चाहे वो आपसे रिच हो चाहे वो आपसे पुअर हो, सबसे इक्वल ट्रीटमेंट करिए आप। After that humanist belief was linked with a view that human nature was many sided.
Which went against the three separate orders that feudal society believed. अब फ्यूडल सोसाइटी ऑफ यूरोप में हमने देखा था थ्री एस्टेट्स में डिवाइड था, clergy, nobility and common people. तो इनमें ना मानकर हमें क्या, क्या करना चाहिए, हर एक ह्यूमन के अल्टीमेट गोल देखना चाहिए। मतलब हिंसा हर इंसान के अंदर होती है, अहिंसा भी हर इंसान के अंदर होती है। इंसान को अपना अल्टीमेट गोल ढूंढना चाहिए कि हमें अहिंसा का मार्ग अपनाना है, हमें लाइफ को किस तरह से लीड करना है कि हम एक आइडियल लाइफस्टाइल जिएं, हम किसी को हर्ट ना करें, हम एक अच्छे से अपनी साधारण सभ्य सादा जीवन उच्च विचार वाली लाइफस्टाइल जिएं। ये एक ह्यूमनिस्ट अप्रोच थी, उनका ऐसा मानना था। तो यही था हमारा topic, a new concept of human being. अब हमारा आज का सेकेंड वीडियो का लास्ट टॉपिक देखेंगे, the aspirations of the women. ये टॉपिक हमें ये बताता है कि वुमेन्स की कंडीशन क्या थी रोमन एम्पायर में, या फिर हमारे इटली में, या फिर जितनी भी हमारी यूरोप की कंट्रीज है उसमें। तो the new ideas like individuality and citizenship regarding human beings excluded women. अभी हम जितनी भी ह्यूमनिस्ट अप्रोच की बात कर रहे थे कि इक्वालिटी में बिलीव रखते थे, रिलीजन से ऊपर ह्यूमैनिटी रखते थे, उस सब में वुमेन्स को एक्सक्लूड कर दिया जाता था। जी हाँ, वुमेन्स को राइट नहीं मिलता था। After that, women play no role in business matter though their dowries were meant to support business alliance. Women's का कोई रोल बिजनेस में भी नहीं होता था। जितने भी एलीट क्लास होते थे या बिजनेस क्लास लोग होते थे, वहाँ पर जो वुमेन्स होती थी उनको, अ, जैसे कि बेटों को मिल जाता था पूरा बिजनेस पिताजी का, बट बेटियों को नहीं मिलता था। बल्कि बेटियों की शादी में जो भी, अ, उनका डाउरी होती थी वो जब फादर देता था उस डाउरी को यूज़ करते थे अपोजिट साइड वाले, हस्बैंड साइड वाले, उसे अपने आप में यूटिलाइज करने में, अपनी एसेट बनाने में यूटिलाइज करते थे। इसके अलावा those girls whose dowry was not arranged were sent to convents to lead the life of nuns. तो वो, अ, लड़कियाँ जिनकी डाउरी नहीं भेजी जाती थी, जिनका दहेज नहीं दिया जाता था, उन्हें कहाँ भेज दिया जाता था? उन्हें कॉन्वेंट्स में भेज दिया जाता था और उनको नन्स बना दिया जाता था। नन्स आपको पता होगा, जो, जो ज़िंदगी भर कुंवारी रहती हैं, जो शादी नहीं करती हैं, उन्हें नन्स कहते हैं और वो ज़िंदगी भर रिलीजियस लाइफ जीती हैं। तो the womens were looked as the keeper of household. तो वुमेन की कंडीशन ये थी कि उनको as a keeper of household रखा जाता था कि घर, घर, घर के सारे कामकाज करें, बाहर ना निकलें। बट ऐसा नहीं कि कई बिजनेस क्लास में वुमेन्स हेल्प भी करती थी अपने हस्बैंड्स को या अपने, अ, घर वालों को बिजनेस सेटअप करने में, या फिर कुछ इंटेलेक्चुअल्स भी होती थी। उनमें से एग्जाम्पल है, several womens were intellectual humanist like Venetian Cassandra Fedele. तो इनको कई बार पाडुआ यूनिवर्सिटी में बुलाकर सम्मानित भी किया गया था इटली में। तो ये नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना पड़ेगा। After that, the writing of women that of that period revealed their confidence that they should have economic power property and education to get individuality of the world dominated by men. तो जो भी वुमेन की राइटिंग में पाया गया यूरोपियन सोसाइटी की, उसमें यही था कि उनको इकोनॉमिक पावर और ज़्यादा अगर मिलती तो वो एक इंडिविजुअल पर्सनालिटी के रूप में सामने आती और मेन मेल डोमिनेटेड सोसाइटी को वो लोग ओवर ओवरटुक कर देती और वुमेन्स को भी एक स्पेसिफिक स्टैंडर्ड प्रोवाइड कर देती। तो ये थी वुमेन्स की कंडीशन। आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। तो गाइज हमने पार्ट बी भी कंप्लीट कर लिया है, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अब जो रिमेनिंग टॉपिक्स हैं वो हम लोग पार्ट सी में करेंगे और वो हमारा लास्ट वीडियो होगा और उसमें चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। प्लस उसमें हम कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी जानेंगे जो कि बोर्ड्स में या आपके एग्जाम में, सॉरी आपके एग्जाम्स में मोस्ट फ्रिक्वेंटली पूछे जा सकते हैं इस चैप्टर से। सो आपको स्टे ट्यून्ड रहना होगा। और इस वीडियो में अगर आपको मेरा एफर्ट पसंद आया हो then please like, comment, share and अपने दोस्तों के साथ शेयर करो, सब्सक्राइब करो चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल देन स्टे ट्यून्ड।